नमस्कार दोस्तों, हमारे Online tuition adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, इस class में आपको एक बहुत ही रोचक कहानी jiska nam hai skool ki dost। दोस्तों, आप यदि थोड़े बहुत पढ़े लिखे होंगे तो आप ज़रूर बचपन में स्कूल गए होंगे। उसी से रिलेटेड एक बहुत ही रोचक कहानी है। इस कहानी को पढ़ना है और मेन मकसद हम लोग का रहेगा इस कहानी में पढ़ना और लिखना सीखना। देखिए दोस्तों, इस कहानी में बहुत ही कठिन कठिन शब्द हैं, उन सभी शब्दों को मैं बीच बीच में पढ़ना लिखना दोनों सिखाऊंगा आपको। कुल मिलाकर मैं इस class में एक एक शब्दों को पढ़ाऊंगा और एक एक शब्दों को आपको भी खूब ध्यान से सुनना है, देखना है कि कैसे पढ़ा जा रहा है। आप बहुत सारे शब्दों को पढ़ चुके हैं, बहुत वाक्य को भी पढ़े हैं, लेकिन कहानी के माध्यम से जो सीखेंगे आप वो बिल्कुल अलग है, इसलिए बहुत ये class इम्पोर्टेंट है। तो आइए बिना देरी किए हुए इस class को हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, इस story का नाम है skool ki dost। स्कूल यानी जो हम लोग स्कूल में पढ़ते हैं, विद्यालय में जो हम पढ़ते हैं, उस स्कूल की दोस्त, इस मतलब कि story का हेडिंग है, कहानी का नाम है। अब इसी से रिलेटेड यह कहानी है। देखिए, जैसे कि मैं आपको बताया था कि कैसे आधे अक्षर वाले, संयुक्त अक्षर वाले ये सब शब्द होते हैं, ये सब कुछ इसमें मिलेगा, खूब ध्यान से पढ़ना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं लोकप्रिय है, यहाँ नरेंद्र है, इसी तरीके से बहुत सारे शब्द आगे आप देख सकते हैं। यहाँ पे अंदर है, ठीक ना। यहाँ पे मैं आपको और दिखा दूँ कि यहाँ नीचे देख सकते हैं परेशान, ये तालव्य श का उच्चारण, ठीक ना। शीघ्र देख रहे हैं, शीघ्र, ऑर्डर, ट्रांसफर, ये सब देख रहे हैं ना, बहुत सारा शब्द है। तो मैं ऐसे ऐसे शब्द जो मिलते जाएगा उसको मैं लिखना भी सिखाऊंगा और पढ़ना भी सिखाऊंगा और story को आप समझते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ से देखिए नरेंद्र, इसको हम लोग पे क्या पढ़ेंगे, नरेंद्र। बताए थे आपको नरेंद्र, सुरेंद्र, जितेंद्र, ये कैसे लिखा जाता है, जैसे न रे, ठीक है। ये जो बिंदी ऊपर दिया है आप इसको द के साथ ही ऐसे लगा के भी लिख सकते हैं, ठीक ना। आपने कहीं देखा भी होगा ऐसे लिखे हुए, नरेंद्र ऐसे भी लिखा जाता है, या इसी आधा न को यहाँ पे बिंदी भी लिख दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक ना। यहाँ से हम लोग देखते हैं नरेंद्र बिहार के एक छोटे से गांव के सर्वोदय, सर्वोदय, देखिए ये रेफ की मात्रा है, देख रहे हैं ना, सर्वो, सर्वो ऐसे है ना, सर्वो। तो इस र को हम लोग र स के बाद पढ़ रहे हैं, तेजी से पढ़ रहे हैं, तो सर्वोदय, सर्वोदय, ठीक है। तो ये जो है रेफ की मात्रा है।
एक चीज़ आपको हमेशा अलग मिलता होगा, मैं कई story में पढ़ाता हूँ तो story में आपको मिलता होगा कहीं कहीं गांव ऐसे लिखा हुआ रहता है, ऊपर चंद्र, चंद्र बिंदु ऐसे लिखा हुआ रहता है, आधा चंद्रमा देकर और बिंदी देकर, कहीं कहीं ऐसे ही लिखा हुआ रहता है केवल बिंदी देकर। दोस्तों मैं एक चीज़ बता दूं कि चंद्र बिंदु और बिंदी ये दोनों का उच्चारण सिमिलर होता है, एक जैसा होता है, लेकिन दोनों में अंतर होता है, ठीक है। ये थोड़ा सा हो गया, इसको कह सकते हैं कि इसमें जैसे गांव, गांव ऐसे बोलेंगे, इसको गांव बोलेंगे, क्या बोलेंगे, गांव। ये, ये अन्न की मात्रा है, क्या है, अन्न की मात्रा है, और ये चंद्र बिंदु की मात्रा है। मैं स्पेशल एक अलग से class करा दूंगा जिसमें ये दोनों से रिलेटेड बहुत सारे शब्दों को मैं पढ़ा दूंगा अंतर करते हुए, वहाँ पे आपके क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग यहाँ पे देखते हैं, जैसे गांव के सर्वोदय विद्यालय में पढ़ता था, ये पढ़ता लिखा गया है। जैस जब तक ये ढ के नीचे बिंदी नहीं होगा तब तक इसको हम लोग र नहीं पढ़ेंगे, ठीक ना। तो पढ़ता ऐसे लिखाएगा, पढ़ता, ठीक है। और यहाँ पे जो देख रहे हैं विद्यालय, विद्यालय, तो विद्यालय को भी देखते देख लीजिए, यहाँ पे द और य संयुक्त रहता है, ठीक ना, द य संयुक्त रहता है, ये द और य संयुक्त होकर ऐसे बन जाता है, ठीक ना, ऐसे। तो बहुत सारे दोस्त कहाँ पे गलती करते हैं कि वो इसके जगह पर ऐसे ध लिख देते हैं, ठीक ना, ध लिख देते हैं। तो इसमें और इसमें काफ़ी अंतर है, ये सही है, ये गलत हो जाता है। विद्यालय, विद्यार्थी, ये सब कुछ भी लिखते हैं तो ठीक है। तो जो गांव के सर्वोदय विद्यालय में पढ़ता था एक नरेंद्र नाम का लड़का जो था, दरअसल देखिए, दरअसल बताया हूँ मैं बड़े बड़े शब्दों को पढ़ना है। एक दो दोस्त इधर कमेंट रोज कर रहे हैं कि सर मुझे बड़े बड़े शब्दों को पढ़ने में दिक्कत हो रही है, नहीं आ रहा है। दोस्तों ये सब चीज़ देखिए, बड़े शब्द को कैसे आप पढ़ पाएंगे, दो पार्ट में उसको तोड़ लीजिए। जैसे दर असल एक साथ पढ़िए, दर असल, देखिए ये है दोनों अलग अलग शब्द हैं, लेकिन यूज इसका एक साथ एक बार में किया गया है, इसलिए दरअसल एक साथ होता है, ठीक ना। दरअसल नरेंद्र का परिवार दिल्ली, देखिए लला संयुक्त है तो दिल्ली शहर का था। क्यों, देखिए क्योंकि जो ये लिखा है क्योंकि, ये क्योंकि बहुत जगह आप ऐसे भी देखे होंगे क्यों कि एक साथ लिखा रहता है, लेकिन यहाँ पे जो क्योंकि लिखा है इस पे जोड़ लगा क्यों कि नरेंद्र के पिता भारतीय सेना में थे, मतलब कि वो जो था दिल्ली में रहता था, क्यों कि नरेंद्र का जो पिता थे वो भारतीय सेना में थे, इसलिए दो साल पहले ही उसके पिताजी का उस गांव में बदली हुई थी, ठीक है ना। किस गांव में, एक बिहार का एक छोटा सा गांव था, उस गांव में, ठीक है ना, नरेंद्र, नरेंद्र के पिताजी की बदली हुई थी।
नरेंद्र पढ़ाई और खेल में बहुत अच्छा था। नरेंद्र जो था पढ़ाई और खेल में बहुत अच्छा था, इसलिए वह उस गांव के विद्यालय, इसको क्या हम लोग पढ़ेंगे, विद्यालय, विद्यालय नहीं विद्यालय में बहुत लोकप्रिय, लोकप्रिय, प्रिय देख रहे हैं ना, प्रिय, प में ही र है जिसको हम लोग पदेन र बोलते हैं, प्रिय, प्रिय देख रहे हैं ना, था। वो बहुत पढ़ाई में तेज था, जिसके कारण जो था वो विद्यालय में सबके लिए बहुत ही प्रिय था, लोकप्रिय हो गया था, यानी सब कोई उससे बहुत प्यार करता था। एक दिन अचानक उसके पिताजी की बदली पटना शहर में हुई। बिहार का जो राजधानी है वो पटना है। तो एक दिन उसके पिताजी की बदली अचानक सी पटना में हो गई, ठीक है। दो महीने के अंदर नरेंद्र के परिवार को वह गांव छोड़कर पटना जाना पड़ रहा था। दूसरे विद्यालय में वह कैसे जाएगा, उसका मन लगेगा या नहीं, यह सोचकर नरेंद्र परेशान था। अब यहाँ से बदली होगी तो उस नरेंद्र भी जाएगा अपने पिताजी के साथ, तो अब वहाँ पे इस उसका मन लगेगा कि नहीं, ठीक ना, वो दूसरे विद्यालय में कैसे जाएगा, ये सब चीज़ इस सोच सोच कर परेशान हो रहा था। कौन? नरेंद्र। उसकी परेशानी को देखकर उसकी, उसकी हो गया, उसकी माँ ने उसे समझाया। उसकी परेशानी को देखकर उसकी माँ ने उसे समझाया, बेटा हमें यह गांव छोड़कर तो जाना ही पड़ेगा, परंतु तुम्हें ज़्यादा, देखिए ज़्यादा, जय संयुक्त है तो ज़्यादा निराश होने की ज़रूरत नहीं, थोड़े ही दिनों में वहाँ भी तुम्हारे मित्र बन जाएंगे। थोड़े ही दिनों में वहाँ भी तुम्हारे मित्र बन जाएंगे और तुम्हारा मन स्कूल व मित्रों में लगने लगेगा, और तुम्हारा मन जो है स्कूल और मित्रों में लगने लगेगा, ठीक है। उसकी माँ ने उसको समझाया, किसको? नरेंद्र को समझाया।
देखिए इसको हम लोग पढ़ेंगे ट्रांसफ़र। जैसे कि अभी हाल ही में मैंने पदेन र को पढ़ाया है तो मैं बताया था कि ट में ऐसे र लगता है, ठीक ना। तो ट्र, तो देखिए इसको क्या पढ़ेंगे, बोले ट्रा, ट्र के बाद आकार है और ऊपर बिंदी है तो ट्रान, ट्रान, ठीक ना। न, न का भी उच्चारण होगा। तो ट्रांसफ़र का ऑर्डर, जैसे देखिए ये जो है ये ऊपर आधा चंद्र जो देख रहे हैं, चंद्र, ऐसे चंद्र, तो इसको हम लोग औ के रूप में पढ़ते हैं, ठीक ना। ऑर्डर, क्या इसको पढ़ेंगे, ऑर्डर, ऑर्डर लेकर जब नरेंद्र के पिता अपने परिवार के साथ पटना पहुँचे तो यह नया शहर नरेंद्र के मन को एकदम भा गया। जब नरेंद्र के पिता नरेंद्र को अपने साथ लेकर पटना पहुँचे तो नहा नया शहर जो था नया, तो वह उसको भा गया, यानी उसका मन वहाँ पे लग गया। वहाँ शीघ्र, क्या पढ़ेंगे इसको हम, शीघ्र ही एक अच्छे अच्छे विद्यालय में नरेंद्र को दाखिला मिल गया। वहाँ एक अच्छे से विद्यालय में नरेंद्र को बहुत जल्दी दाखिला मिल गया। परंतु जब नए विद्यालय में नरेंद्र को उसकी कक्षा के विद्यार्थियों ने चिढ़ाना शुरू किया तो उसे बहुत बुरा लगा। उसके जो विद्यार्थी, नए विद्यार्थी जो उसको मिले, उसके क्लासमेट, अब उसको चिढ़ाना शुरू किए तो उसको बहुत बुरा लगा। क्या चिढ़ाते थे? नरेंद्र बहुत दुखी लगने लगा। नरेंद्र जो था बहुत दुखी लगने लगा, दुखी रहने लगा। एक दिन जब उसकी माँ ने उससे खुलकर इसका कारण पूछा तो फिर नरेंद्र ने माँ से सभी बातें स्पष्ट बता दी। नरेंद्र ने अपने माँ से सभी बातें स्पष्ट बता दी। वह माँ से यह बताते हुए कि कक्षा के विद्यार्थी उसे चिढ़ाते हैं, कक्षा के विद्यार्थी जो हैं उसे चिढ़ाते हैं और उसे अपने साथ नहीं खेलने नहीं देते हैं। उसके जो कक्षा के विद्यार्थी उसे चिढ़ाते हैं और अपने साथ उसे नहीं खेलने देते हैं। वो अपनी माँ को सब बात बताया।
उसकी माँ ने उसे समझाया, बेटा विद्यालय तो जाना ही होगा, जब तुम्हें बच्चे चिढ़ाए तो तुम कुछ मत कहना और न ही मुंह बनाना, बल्कि उनके साथ हंसने लगना और तुम बच्चों से खुद ही बात करने की कोशिश करना। उन्हें यदि पढ़ाई में कोई दिक्कत होती हो तो उनकी मदद करना। धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा, उसकी माँ ने उसको समझाया। नरेंद्र माँ की बताई तरकीब के अनुसार चलना चलता गया। नरेंद्र जो था वो माँ के बताए तरकीब के अनुसार चलता गया। अब पुराने विद्यालय की ही तरह नरेंद्र इस विद्यालय में भी प्रसिद्ध, इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, प्रसिद्ध। देखिए प्र सी और द ध संयुक्त है, ये ऐसे है, ठीक ना, प्रसिद्ध होने लगा था। जैसे कि वो पहले वाले विद्यालय में था वैसे ही वहाँ भी वो प्रसिद्ध होने लगा था। कौन? नरेंद्र। अपनी पढ़ाई और मेहनत के दम पर उसने अध्यापकों के बीच भी अपनी अच्छी पहचान बना ली थी। अपनी पढ़ाई और मेहनत के दम पर उसने अध्यापकों के बीच भी अपनी अच्छी पहचान बना ली थी। अब सब बच्चे भी उससे मित्रता करने को आतुर थे। अब जितने भी बच्चे थे अब उससे मित्रता करने को आतुर थे। देखिए इस story का मोरल क्या है कि जीवन में कोई सही निर्णय नहीं है, क्योंकि हम जो भी निर्णय लेते हैं वह नया और अप्रत्याशित होता है। यानी कोई भी जो निर्णय है जो आप लेते हैं, यदि आप वहाँ पे निर्णय ले लेते कि नहीं बच्चे मुझे परेशान करें तो मैं उसका कंप्लेन करूँगा, मैं भी उससे या स्कूल छोड़ दूँगा, ऐसा करता वो लड़का तो वो नहीं पढ़ पाता। तो कोई भी निर्णय जो आप लेते हैं ऐसा नहीं है कि वो सही ही है, लेकिन निर्णय लेते हैं और वह अप्रत्याशित।
देखिए इस story से हम लोग क्या सीखे कि जीवन में कोई भी निर्णय जो हम लोग लेते हैं वो क्या होता है, नया और अप्रत्याशित होता है। वो लड़का भी जो भी निर्णय लिया वो नया था उसके लिए, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, उसमें वो घुल मिल गया। तो दोस्तों यह story कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, और यदि अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज class यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले class में। जय हिंद।